दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो मैं आप लोगों से शेयर करना चाहता हूँ। बेसिकली इंपॉर्टेंट करंट सिचुएशन के लिहाज से बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मार्केट में नया थोड़ा सा चेंजेस आई हैं, मॉड्यूल चेंजेस की तरफ जा रहा है, जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था। तो <clears throat> कुछ चेंजेस आई हैं मार्केट में, वो भी मैंने आप लोगों से डिस्कस करनी है। अच्छा जी, तो एक सबसे पहली जो एक इम्पॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताना चाह रहा हूँ वो है हमारी वैट से रिलेटेड। new policy आई है वैट से रिलेटेड, ठीक है जी। और वो पॉलिसी क्या है? आ, वो पॉलिसी, पहले वाली पॉलिसी क्या थी वैट की? पहली पॉलिसी ये थी कि आप लोग जब यूके में, let's suppose हम यूके के लिहाज से लगाते हैं, क्योंकि यूके में ही ये चेंज आया, बाकी किसी मार्केट में ये चेंज नहीं आया अभी तक। यूके में ये चेंज आया है कि पहले ये होता था कि हम लोग जब सेलिंग करते थे, ठीक है जी, हम लोग अकाउंट ओपन किया, वैट रजिस्टर किया, वैट रजिस्टर करने में हमने जो सेलिंग की है उसके तीन मंथ बाद अमेज़न क्या करता था, अमेज़न हमारे बैंक का डाटा चेक करता था, सॉरी एचएमआरसी वाले जो कि ये टैक्स वगैरह को हैंडल करते हैं, एचएमआरसी वाले हमारे बैंक अकाउंट को चेक करते थे और बैंक अकाउंट में जो हमारी ट्रांजैक्शन हुई है लास्ट थ्री मंथ्स में उसका ट्वेंटी परसेंट हमें चार्ज कर देते थे एज अ सूरत ऑफ वैट। लेकिन अब उनकी पॉलिसी चेंज हो गई है रिसेंटली, रिसेंटली यूके वालों की पॉलिसी चेंज हो गई है। यूके में बहुत ज़्यादा चेंजेस आ रही हैं। आप लोगों ने लास्ट टाइम देखा कि यूके में हमारे पास वर्चुअल एड्रेस की चेंजेस आई, आ, उसके बाद अब हमारे पास ये सेकंड जो बहुत ही तेज़ी से चेंज आया है वो ये आया वैट का, ठीक है जी। दुआ करें कि इससे ज़्यादा चेंजेस ना आए और ख़ास करके रैंकिंग के मॉड्यूल से रिलेटेड तो चेंजेस बिल्कुल भी ना आए, क्योंकि अगर रैंकिंग वाले मॉड्यूल में चेंजेस आ गई तो हमारे लिए मुश्किल हो जाना है। हमारे पास फिर कोई ऐसी मार्केट नहीं बचनी जिसको हम लोग अपने लिए as a safe side market count करते हो, जिसमें रैंकिंग बेसिकली इजी हो, ठीक है जी। और वो अब अच्छा, वैट का क्या चेंज आया है हमारा, वैट का ये चेंज आया है कि अब क्या होगा कि अमेज़न ने डायरेक्ट कनेक्शन कर लिया है हमारे अमेज़न के अकाउंट्स का, चाहे वो इंडिविजुअल अकाउंट हो, चाहे वो प्रोफेशनल अकाउंट हो, चाहे वो नॉन रजिस्टर्ड अकाउंट हो, चाहे वो रजिस्टर्ड अकाउंट हो, उसका अमेज़न ने डायरेक्ट कनेक्शन करवा दिया है एचएमआरसी वालों के साथ। अब इसका मतलब ये है कि अब एचएमआरसी वाले क्या करेंगे कि वो मंथली मंथली बेसिस पे कि आपने लास्ट थर्टी डेज में कितने डॉलर्स की या कितने पाउंड्स की रेवेन्यू अर्न की है, आपने लास्ट थर्टी डेज में कितने पाउंड्स की रेवेन्यू अर्न की है और उसमें से आपका प्रॉफिट कितना है, उसमें से आपका प्रॉफिट कितना है, क्योंकि अमेज़न को पता होता है कि आप कितना प्रॉफिट अर्न कर रहे हैं और अमेज़न हमसे बगैर पूछे हमारे वो प्रॉफिट की रिपोर्ट एचएमआरसी वालों को प्रोवाइड कर सकता है। ये अब लीगल है, ये चीज़ अब लीगल है। तो हमारा प्रॉफिट अमेज़न वालों को नहीं पता होगा तो किसको पता होगा।
अमेज़न वालों को हमारा प्रॉफिट पता है और वो बता देता है कि अगर इस बंदे ने let's suppose last month में टेन थाउजेंड पाउंड की अर्निंग की है तो इसमें से थर्टी थ्री थाउजेंड पाउंड इसका प्रॉफिट था। अब थ्री थाउजेंड पाउंड का ट्वेंटी परसेंट वो एच एम आर सी वाले हमें चार्ज करेंगे वैट की सूरत में, और वो डायरेक्टली हमें देना पड़ेगा एच एम आर सी वालों को। पहले तो ये होता था ना कि हम लोग अकाउंटेंट के थ्रू इनवॉइसेस वगैरह बनवाते थे, अकाउंटेंट के थ्रू सारा सारा कुछ करते थे, लेकिन अब डायरेक्ट कनेक्शन हो गया वह हमारे अमेज़न सेलर सेंट्रल का और एच एम आर सी वालों का, और इसके लिए हमें कोई मॉडिफिकेशन करने की ज़रूरत नहीं है। हमारा प्रोसीजर अकाउंट क्रिएशन का वही सेम है जो हम पहले करते थे, अभी भी हम उसी तरह करेंगे। लेकिन अब बैकएंड पे जो मॉड्यूल था हमारे पास, जो पहले हमारे पास हमारे सेलर सेंट्रल में हमारे अलावा अमेज़न का लॉगरिथम बैठा होता था, तो उसी के साथ अब अमेज़न के लॉगरिथम के साथ अब एच एम आर सी वाले भी आ गए हुए हैं। लेकिन उनकी जो मोस्टली रस, रसाई है हमारे सेलर सेंट्रल में वो आ, इस यहाँ तक है कि उन उनको पता लग लग जाता है कि इस बंदे ने लास्ट मंथ में इतनी अर्निंग की है और उसमें से इतना परसेंट इसका प्रॉफिट है। ठीक है जी, उनकी बस यही चीज़ क्या नाम है H M R C H M R C वालों को पता लगती है, और अमेज़न वालों को तो हमारी हर चीज़ का पता होता है, वो तो कभी छुपी ही नहीं है उनसे। तो ये एक मॉडिफिकेशन आई थी हमारे अमेज़न के अमेज़न के मॉड्यूल में भी आई है और एच एम आर सी वालों की वर्किंग में भी आई है। H M R C basically आप कहते हैं कि यूके के अंदर एक वो अदारा है जो कि पूरे मुल्क में पूरे मुल्क में पूरे बेसिकली पूरे यूके में वैट रिलेटेड इश्यूज को हल करता है और उनको हैंडल करता है। मतलब जिस तरह आप कह लें कि जिस तरह पाकिस्तान में एफ बी आर है, उसी तरह यूके में एच एम आर सी वाले हैं जो कि टैक्स रिलेटेड सारे इश्यूज को हैंडल करते हैं। तो ये एक बहुत बड़ा चेंज आया है मेरे ख्याल से तो सेलर्स के लिए, ख़ासकर सेलर्स के लिए, क्योंकि पहले ये होता था कि सेलर्स अपने अकाउंटेंट्स के थ्रू इनवॉइसेस वगैरह बनवा बनवा के वैट को जितना कम से कम क्लेम कर कर लेते थे, पहले ही होता था। लेकिन अब ये चीज़ बदल गई हुई है। अब क्योंकि अब हम अपने अकाउंटेंट के थ्रू, अब आपका सेलर अपने अकाउंटेंट के थ्रू इनवॉइसेस वगैरह नहीं बनवा सकता, वो उसको एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं गिनवा सकता। अब डायरेक्ट कनेक्शन आपके क्लाइंट का एच एम आर सी वालों के पास है और एच एम आर सी वालों के पास हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन मौजूद है। तो अब आपको जितना टैक्स आपका बनता है उतना पे करना पड़ेगा। पहले क्या होता था, पहले लेट्स सपोज पहले मैं एक सेलर था, पहले आज से तकरीबन डेढ़ दो माह पहले मैं अमेज़न के ऊपर सेलिंग कर रहा था, ठीक है जी। तो अब साल का आखिर है, दिसंबर में मैंने अब अपना टैक्स पे करना है वैट का। तो मैंने क्या किया, मैंने पूरे साल let's suppose टू लाख पाउंड की अर्निंग की है let's suppose, तो उसमें से मेरा जो प्रॉफिट है वो फोर्टी थाउजेंड पाउंड का मेरा प्रॉफिट है, बाकी मेरे एक्सपेंडिचर्स वगैरह हैं जो कि जेन्युइन एक्सपेंडिचर्स हैं। लेकिन मैंने आगे क्या शो कराना है, मैंने अपने अकाउंटेंट के थ्रू एच एम आर सी वालों को शो कराना है कि ये देखें जी ये तो फोर्टी थाउजेंड प्रॉफिट तो है, लेकिन इसमें देखें इतने पैसे मेरे आ, क्या नाम है हॉस्पिटल बिल्स के आगे, इतने पैसे हमारे पास ये हमने ये वाला टैक्स पे किया इधर आगे, इतने पैसे हमारे बच्चों की फीस के हैं, इतने पैसे हमारे घर के यूटिलिटी बिल्स के हैं, इतने पैसे हमारे बिजली के बिल्स के हैं, इतने पैसे हमारे पानी के बिल के हैं, ये सारे बिल बिल वगैरह अटैच करवा करवा के मैं अपना प्रॉफिट मार्जिन ले आता था let's suppose five thousand pound के करीब, और फिर मुझे फाइव थाउजेंड पाउंड का ट्वेंटी परसेंट पे करना पड़ता था, ना कि एक्चुअल फोर्टी थाउजेंड पाउंड का। ये होता था पहले की कहानी थी अब, लेकिन अब अब की कहानी क्या होगी? अब की कहानी ये है कि अगर मैंने एक मंथ में फाइव थाउजेंड पाउंड अर्न किया है एज अ प्रॉफिट, टोटल की बात नहीं कर रहा मैं, सिर्फ प्रॉफिट की बात कर रहा हूँ, तो मुझे मैं एक्स्ट्रा इनवॉइसेस या एक्स्ट्रा चार्जेस क्लेम नहीं कर सकता, मुझे फाइव थाउजेंड पाउंड का ही टैक्स पे करना पड़ेगा। और मोस्ट प्रोबेबली मुझे जो लगता है वो ये लगता है कि बहुत जल्दी यही पॉलिसी यूरोप की कंट्रीज़ में भी इम्प्लीमेंट हो जाएंगी। और सबसे पहले उन कंट्रीज़ में से जो सरे फहरिस्त होंगे वो जापान और जर्मनी वाले होंगे, क्योंकि अगर आप लोगों को मैंने ये चीज़ बताई हुई है, अगर आप लोगों को याद हो कि जर्मनी और जापान आजकल बहुत ज़्यादा क्या नाम है फेस टू फेस चल रहे हैं यूके के, ठीक है जी। आ, सबसे पहले जो ब्रेग्जिट ब्रेग्जिट का मैंने आप लोगों को बताया था लास्ट मंथ में, ब्रेग्जिट क्या होता है, ब्रेग्जिट अब इम्प्लीमेंट भी हो गई हुई है, थर्टी फर्स्ट दिसंबर से ब्रेग्जिट इम्प्लीमेंट हो गया हुआ है यूके के अंदर। आपका कोई क्लाइंट आपसे पूछे कि ब्रेग्जिट क्या होता है और कब इम्प्लीमेंट हुआ है, तो आपको पता होना चाहिए कि दो हज़ार इक्कीस में जो नया ब्रेग्जिट आना था थर्टी फर्स्ट दिसंबर से, वो ये है कि let's suppose आप यूके का अकाउंट क्रिएट करते हैं, तो जब आप यूके का अकाउंट क्रिएट करते हैं ना, तो ये जो बाकी के यूरोप कंट्रीज के मार्केट है ना, ये Germany, Italy, Spain, France, Netherland वगैरह, ये आपको एज एन कॉम्बो मिल जाती है, मतलब एक ही अकाउंट में ये सारे ना डोमेन्स आपके पास अवेलेबल होती हैं। और पहले ये होता था, आज से तकरीबन एक साल पहले ये होता था कि इन सब कंट्रीज में आप सेलिंग कर सकते थे अपने यूके के अकाउंट के साथ और आपको सेल ग्लोबली करने की ज़रूरत नहीं पड़ती थी। एक ही अकाउंट से आप सारी इन छः की छः मार्केट प्लेसेस में सेल सेलिंग कर लेते थे और इन्वेंट्री आपकी यूके में पड़ी होती थी, इन्वेंट्री आपकी यूके में पड़ी होती थी। आप अगर चाहे चाहते तो आप जर्मनी वगैरह में भी भिजवा सकते थे और जो वैट होता था वो सिर्फ आपको यूके की गवर्नमेंट को पे करना पड़ता था।
लेकिन ये जो twenty thirty one thirty first दिसंबर के बाद ब्रेग्जिट आया है, इस ब्रेक इस ब्रेग्जिट में जो चेंजेस आई हैं यूके के मॉड्यूल के अंदर, वो ये आई हैं कि आपने अगर तो जर्मनी और फ्रांस में सेलिंग करनी है, क्योंकि ये दो ही हैं जो सबसे पहले उठ के सामने आए हैं, कि अगर आपने जर्मनी और फ्रांस में सेलिंग करनी है तो आपको अकाउंट तो मिल जाता है यूके वाले अकाउंट के साथ, लेकिन आपको उन मार्केट में अपनी इन्वेंट्री लाइव करने के लिए, अपनी लिस्टिंग को लाइव करने के लिए वहाँ जर्मनी और फ्रांस के वेयर हाउस में अलहदा अलहदा से इन्वेंट्री भिजवानी पड़ेगी। अगर आप इन्वेंट्री नहीं भिजवाएंगे तो आपकी लिस्टिंग एक्टिव नहीं होगी। एक लिमिट तो इन्होंने ये लगवा दी। सेकंड लिमिट क्या लगाई कि क्योंकि आपकी इन्वेंट्री जर्मनी में पड़ी है, आपकी इन्वेंट्री फ्रांस में पड़ी है और आप सेलिंग भी उन्हीं मार्केट प्लेसेस में कर रहे हैं, रेवेन्यू भी उन मार्केट प्लेसेस से अर्न कर रहे हैं, तो वैट भी आपको उन्हीं मार्केट प्लेसेस में पे करना पड़ेगा। अब ये वाली चीज़ नहीं चलेगी कि आपने एक ही मार्केट प्लेस का, let's suppose UK का अकाउंटेंट हायर किया और उसके थ्रू एचएमआरसी वालों को वैट दे के आप फारिग हो गए। नहीं, अब क्या होगा, अब ये होगा कि आपको उधर के लिए भी आपको अकाउंटेंट हायर करना पड़ेगा और वहाँ आपको अलग अलग, जर्मनी के लिए अलहदा, फ्रांस के लिए अलहदा और यूके के लिए अलहदा आपको आ, क्या नाम है, वैट पे करना पड़ेगा। अब यूके का जो वैट है वो बेसिकली अभी भी फिजिबल है आपके स्वीडन के वैट के लिए और नीदरलैंड के वैट के लिए और स्पेन के वैट के लिए। अगर आपके पास यूके का वैट रजिस्टर्ड है तो आप इन चार मार्केट में भी सेलिंग कर सकते हैं। लेकिन अगर हम बात करें फ्रांस की और जर्मनी की, तो उधर अब ये चीज़ नहीं है, उधर आपको अलहदा से वैट रजिस्टर करवाना पड़ेगा और उधर अलहदा से आपको आ, क्या नाम है, इन्वेंट्री भिजवानी पड़ेगी। और एक और लिमिट जो कि सबसे इम्पोर्टेंट मैं समझता हूँ, मैं जो समझता हूँ क्योंकि मैंने इस चीज़ को एक्सपीरियंस भी किया हुआ है, वो ये है कि पहले ये होता था ब्रेग्जिट से पहले कि अगर हम हमारा जो ब्रांड है वो यूके में रजिस्टर्ड है, हमारा जो ब्रांड है वो यूके में रजिस्टर्ड है और हम रजिस्टर्ड ब्रांड के साथ इन मार्केट प्लेसेस में सेलिंग करने जाते हैं, तो उसमें हमारा उधर उन मार्केट प्लेस में भी रजिस्टर्ड ब्रांड ही कंसिडर होगा, हमारा ब्रांड रजिस्टर्ड ही कंसिडर होगा, उसके ऊपर कोई मीटू नहीं कर सकेगा और उसकी लिस्टिंग को रैंक होने में कोई इशू फेस नहीं होगा। क्योंकि ये जो दूसरी यूरोपियन मार्केट्स हैं यूके के अलावा, यहाँ पे भी वही वाला हिसाब है जो यूएई में और सऊदीया में है कि हाईजैकर्स बहुत ज़्यादा है और लोग मीटू बहुत ज़्यादा कर लेते होते हैं। सेल तो है लेकिन ये मीटू वगैरह का इशू बहुत ज़्यादा है इन मार्केट्स में भी। तो पहले ये होता था कि आप अगर रजिस्टर्ड ब्रांड के साथ जा रहे हैं तो आपको वहाँ पे ब्रांड रजिस्टर कराने की कोई ज़रूरत नहीं होती थी, वैट रजिस्टर कराने की कोई ज़रूरत नहीं होती थी और रजिस्टर्ड ही होता था आपको ऑलरेडी सब कुछ। लेकिन अब क्या होगा आपका, अब ये होगा कि आपको जर्मनी और फ्रांस में आपको अपना ब्रांड भी रजिस्टर करवाना पड़ेगा और वहाँ पे आपको वैट भी रजिस्टर करवाना पड़ेगा। अब आप इन मार्केट में ब्रांड रजिस्ट्री करवाते किस तरह?
अब अगर तो आपका जो ब्रांड है वो यूके में रजिस्टर्ड है ना <clears throat> तो सिर्फ आपको क्या करना है, आपको जर्मनी और क्या नाम है इटली के लिए ना, जर्मनी और फ्रांस के लिए सॉरी, आपको ई ए एन नंबर रजिस्टर करवाना होगा। ई ए एन नंबर अगर आपको याद हो कि ये एक हमारा प्रोडक्ट आईडी होती है, जिस तरह यूपीसी होता है ना, यूपीसी हम लोग यूएसए वगैरह में यूज़ करते हैं UPC, universal product code, product की लिस्टिंग क्रिएशन के लिए। इसी तरह हम लोग हम लोग ये जो यूरोपियन मार्केट्स हैं यूके वगैरह, इधर हम लोग यूज़ करते हैं E A N, European article number, ठीक है जी। तो वो स्पेसिफिक यूरोपियन आर्टिकल नंबर जिसके ऊपर हमारी लिस्टिंग क्रिएट होती है, हमें वो रजिस्टर करवाना पड़ता है, ठीक है जी। तो अगर आप वो ई ए एन नंबर रजिस्टर करवा लेते हैं तो आपका ब्रांड रजिस्टर्ड ही कंसिडर समझा जाता है, फिर उसके ऊपर आपको कोई ज़्यादा मेहनत करने की या जद्दोजहद करने की जरूरत नहीं पड़ती है, वो सिंपल आपका ब्रांड ही रजिस्टर कंसिडर समझा जाता है और फिर आपके ऊपर कोई मीटू नहीं कर सकता, वो आपकी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी बन जाती है आपकी लिस्टिंग उन मार्केट्स में, और रैंकिंग में फिर आपको कोई इशू फेस नहीं करना पड़ता, ठीक हो गया ये। तो ये एक प्लस पॉइंट है और ये एक चेंजेस आई थी हमारे ब्रेग्जिट के बाद से। ब्रेग्जिट ब्रेग्जिट बेसिकली इसी चीज़ को कहा जाता है, यही है ब्रेग्जिट हमारा। ये क्या है, ये हमारा ब्रेग्जिट है कि जो बेसिकली यूके में जो चेंजेस आई थी उसको ब्रेग्जिट कहा जाता है, ठीक है जी। तो अगर आपसे कोई क्लाइंट आपको पूछे कि ब्रेग्जिट क्या है, तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि वो पूछ किसके बारे में रहा है, किस मार्केट के बारे में पूछ रहा है और किन किन चीज़ों के बारे में पूछ रहा है वो हमसे, ठीक है जी। तो दो चीज़ें होगी हमारे पास, एक तो वैट से रिलेटेड चेंजेस थी हमारे पास और दूसरी हमारे पास चेंजेस थी ब्रेग्जिट की। अब ब्रेग्जिट बेसिकली इसको मैं क्यों इतना डीपली नहीं जा रहा, क्योंकि इसका डीपली, इसकी जो डीप डिटेल हम देखेंगे ना, वो हमारा एक, एक मैंने आप लोगों को दिखाया था जब अकाउंट वगैरह को हम स्टडी कर रहे थे कि एक हमारा ना पोर्शन होता है, एक हमारा ऑप्शन होता है हमारे सेलर सेंट्रल के अंदर, जिसको हम कहते हैं pan European service FBA inventory. तो पैन यूरोपियन का डायरेक्ट कनेक्शन है हमारे ब्रेग्जिट के साथ। तो जब हम पैन यूरोपियन को डीप इसकी डिटेल स्टडी करेंगे ना, होलसेल के बाद जब हम लोग जाएंगे वापस पीएल के अंदर, तो उसके अंदर ये टॉपिक हमारा मौजूद होगा पैन यूरोपियन वाला। तो उसके अंदर फिर हम ये पैन यूरोपियन वालों को भी स्टडी करेंगे और ब्रेग्जिट को भी स्टडी करेंगे। तो उधर हमारी जो डीप स्टडी होगी ना, वो इधर ही जाके होगी, ठीक हो गया। तो अगर आपका इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन है और अगर आपको इससे कोई समझ नहीं आई है अभी तक, तो वो मेरे से पूछ ले, मैं फिर वो रिपीट कर देता हूँ।
तो ये देखें ना, ये सारी आपकी जो यूरोपियन मार्केट्स हैं, यूके यूके अलहदा हो गई हुई है, अब जर्मनी भी अलहदा हो गई हुई है, फ्रांस भी अलहदा हो गई हुई है। यूके का और अब इन पांच मार्केट का कनेक्शन है, लेकिन यूके का इन दो मार्केट के साथ अब कोई खास कनेक्शन नहीं रहा। ठीक है जी, ये आपके अकाउंट की टोटल बाय बॉक्स परसेंटेज है। बायर मैसेजेस, अगर आपका कोई बायर आपको कांटेक्ट करना चाहता है तो वो यहाँ पे आपको शो होता है। टुडेज रेवेन्यू कि कितनी रेवेन्यू अभी तक अर्न की है, आप इसको फिल्टर आउट भी कर सकते हैं सेवन डेज के लिहाज से, फिफ्टीन डेज के लिहाज से और थर्टी डेज के लिहाज से भी आप कर सकते हैं। ऑर्डर कितने आए हैं आज, ये चीज़ें आपको यहाँ पे नज़र आ रही हैं। ठीक है जी, लास्ट टाइम ये किसी का क्वेश्चन था, मैंने ये बता दूँ।